चलिए आज हम न्यू टॉपिक कर रहे हैं equation method. Sir equation method क्या होता है? नॉर्मली हमारा एक कंपनी है, ठीक है ना, अब ध्यान देना, कंपनी कहता है कि भैया हमें preference share कैपिटल को रिडीम करना है, preference share कैपिटल को हमें रिडीम करना है। मान लेते हैं पाँच लाख रुपए preference share के रिडीम करने हैं और हम, हमारे पास कुछ रिजर्व में भी पैसा पड़ा होगा, मान लेते हैं दो लाख रुपए रिजर्व में पैसा पड़ा है और कुछ सिक्योरिटी प्रीमियम में भी पड़ा होगा, मान लेते हैं एक लाख सिक्योरिटी प्रीमियम, एक एग्जांपल लेके चल रहे हैं, और हम सिक्योरिटी प्रीमियम टेन परसेंट पे रिडीम करने वाले हैं। तो नॉर्मली आप देखो यहाँ पे ध्यान से, तो हम जो preference शेयर होल्डर को यानी पीएसएच preference शेयर होल्डर को पेमेंट करेंगे पांच लाख, तो redemption दस परसेंट यानी पांच लाख। इसमें किसी बच्चे को डाउट है क्या? नॉर्मली हम पांच लाख पचास हजार का क्या करने वाले हैं, पेमेंट करने वाले हैं। इसके बाद रिजर्व और सरप्लस की बात कर रहे हैं, तो हमारे पास ये पैसा पड़ा है तो हमें हंड्रेड परसेंट फेस वैल्यू के बराबर हमें सारा हिसाब किताब बनाना पड़ता है, ये तो पता ही है। अब इसको दो तरीके से बना सकते हैं, कुछ तो सीआरआर के पार्ट से बना सकते हैं और कुछ फ्रेश इशू से बना सकते हैं। अब सीआरआर तो मान के चलो भैया आप सीआरआर ये बना सकते हो दो लाख, लेकिन मैंने कहा जो फ्रेश इशू करेंगे ना वो टेन परसेंट प्रीमियम पे करेंगे, टेन परसेंट प्रीमियम पे करेंगे, लेकिन कितने शेयर करेंगे नहीं बताया जा रहा। यानी इतने शेयर को आप इशू करिए, इतने नंबर ऑफ शेयर्स को इशू करिए जिससे कि आपका हिसाब किताब बिल्कुल जीरो हो जाए। ऐसा नहीं कि आप मिनिमम, यहां पे एक वर्ड और होगा मिनिमम, मान लेते हैं आप बोलोगे सर ऐसा करो ना आप, आप दो लाख तो सीआरआर में है, तीन लाख का शेयर इशू कर दो, तीन लाख का दस रुपए के हिसाब से तीस हजार। मैंने बोला भाई तीस हजार शेयर इशू करेंगे और तीन लाख का इशू करेंगे तो तीस हजार प्रीमियम फिर भी बच गया ना। नहीं आई बात समझ में। आप कहते हो सर इस क्वेश्चन के अंदर आप क्या कहोगे कि सर आप दो लाख रुपए का तो सीआरआर बना सकते हो, राइट, सिक्योरिटी प्रीमियम तो सीआरआर में जाएगा नहीं, कितने का बना सकते हैं, दो लाख का। अब दो लाख का सीआरआर बन गया और हमें रिक्वायरमेंट कितने का, equal to face value, that is आपका कितना आ रहा है, फाइव लाख का जरूरत पड़ेगा। तो सर दो लाख का सीआरआर बन गया, अब तीन लाख का आपको क्या करना है, आप तो यही कहोगे सर तीन लाख का फ्रेश इशू कर दो। जब मैं तीन लाख का फ्रेश इशू करूँगा तो फ्रेश इशू जब मैंने तीन लाख किया और प्लस सिक्योरिटी प्रीमियम भी आएगा इस पे तो थर्टी थाउजेंड, तो हमारे पास पैसे का इंतजाम तो तीन लाख तीस हजार रुपए हो गए ना। जबकि हमें इतना करना है ना तो सिक्योरिटी प्रीमियम में एक रुपया बचे, ना तो जनरल रिजर्व में बचे, कुछ भी ना बचे। कुछ ऐसा हमें हिसाब किताब बनाना है कि सब कुछ ले दे के बराबर हो जाए। ये एक एग्जाम्पल लिया मैंने, इसमें नहीं हो रहा मैं जानता हूं। तो सर इसका क्या उपाय है, इसको हम सॉल्व करेंगे एक इक्वेशन फॉर्मेट में लेके। बहुत आसान है, इतनी बड़ी कोई चीज नहीं है। और एग्जामिनर ना इसी पे क्वेश्चन पूछता है। लास्ट टाइम पे ना एक क्वेश्चन इस पे आया था, छह नंबर का क्वेश्चन पूछा गया कि आप इक्वेशन मेथड से मुझे सॉल्व करके दिखाइए। तो सर इक्वेशन मेथड से जब सॉल्व करेंगे हम तो क्या होगा, इक्वेशन मेथड का फॉर्मेट, क्या फॉर्मूला होगा? कोई नहीं, सिंपल सी बात है। आपको पैसे की जरूरत कितना है, preference share कैपिटल वाला अमाउंट प्लस में सिक्योरिटी प्रीमियम वाला अमाउंट, और ये इतना हो जाए कि सिक्योरिटी प्रीमियम जो बैलेंस शीट में है प्लस रिजर्व एंड सरप्लस जो बैलेंस शीट में है, मिनिमम नंबर प्लस में एन, हमें नहीं पता भैया कितना। अब प्लस सिक्योरिटी प्रीमियम है तो प्लस एन का इनटू में परसेंटेज सिक्योरिटी प्रीमियम, ये क्या है शेयर, और ये उसके ऊपर क्या होगा प्रीमियम। इस इक्वेशन को सॉल्व करिए तो आपका मिनिमम वैल्यू क्या निकलेगा इन सब में। देखो ये भी पता होगा, ये भी पता होगा, ये भी पता होगा, ये भी पता होगा, तो अल्टीमेटली जो वैल्यू निकल के आएगा क्या निकल के आएगा, एन। और एन निकलेगा वो मिनिमम नंबर ऑफ शेयर्स निकलेगा जितना आपको इशू करना है। तो इस वाले सवाल में देखिए आपको सबसे पहले preference share कितना कहता है सर, डेढ़ लाख। सर सिक्योरिटी प्रीमियम कितना है, दस परसेंट, दैट इज पंद्रह हजार। सर पहले से कोई सिक्योरिटी प्रीमियम में पैसा पड़ा हुआ है क्या? जी हाँ। क्या रिजर्व एंड सरप्लस में है? बिल्कुल। और प्लस एन वैसे स्मॉल एन से डिनोट करते हैं, स्मॉल एन एक्स जैसा क्यों लग रहा है, स्मॉल एन से। और प्लस कहता है कि determine the number of amount issue share at a premium five percent, तो एन का कितने परसेंट, फाइव परसेंट, तो इनटू में फाइव बाय हंड्रेड। इस वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो one sixty five is equal to seventy five is equal to, अब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, एन बाई ट्वेंटी, यानी एन प्लस में एन बाय, अब बिना एन वाला, एन वाला जो आप करते थे वही कर लो, इसको इधर ले आएँगे पिछहत्तर, तो कितने बचेंगे नब्बे हजार। इसको सॉल्व कर लोगे तो बीस इक्कीस एन बाई ट्वेंटी, इक्वेशन तो आपको सॉल्व करना आता ही है ना। अब इसके बाद आप 20 से मल्टीप्लाई करो, 180 18 lakh is equal to twenty one x, है ना। एक्स की वैल्यू फाइंड करके कौन बच्चा बताएगा, जल्दी बताओ। एक्स इज इक्वल टू, मेरा कैलकुलेटर 75,000, ओके गलत कर दिया जी, सही पकड़े हो, बिल्कुल सही पकड़ा आपने। ये 25 और 5 30 होगा भाई साहब। लाइव वाले भी बच्चे आँख बंद करके बैठे हैं, बताया किसी ने नहीं बताया? हाँ एक बच्चे ने तो बता दिया, बस पिंकी ने नहीं, दो तीन बच्चों ने बता दिया, गौतम ने भी बता दिया था। बाकी बच्चे देख रहे हैं कि ये होगा क्या इसके अंदर लास्ट में। तो भाई लास्ट का वेट मत करो, बीच में भी देखना है। तो एक पैंतीस इज इक्वल टू ये वही आ जाएगा twenty one x divided by twenty, एक पैंतीस इंटू में twenty divided by twenty one, मैं डायरेक्ट ही निकाल रहा हूं सर, एक two eight five seven one, यानी सर एक अट्ठाईस पांच सौ इकहत्तर। ये क्या आ गया सर, रुपीस। क्या आ गया ये? इतने रुपए का हमें शेयर इशू करना पड़ेगा, तब जाके हमारे पास कुछ नहीं बचना। और इतने रुपए का शेयर अगर हमारा एक शेयर दस का है तो निकाल लो जी। नंबर कैसे निकालें सर, नंबर की बात करें one twenty eight fifty seven, one twenty eight fifty seven, one divided by ten, यानी बारह आठ सौ सत्तावन शेयर इशू करने पड़ेंगे। अब आप चेक करोगे ना, आपके पास कुछ नहीं बचेगा, ले दे के सब खत्म। चेक भी करेंगे, रुकिए अभी पहले यहां तक देखिए, यहां तक हर किसी को कहीं भी डाउट है पॉइंट में, मैं एक क्रॉस वेरीफाई, वैसे पता नहीं एक क्वेश्चन में होगा ही नहीं होगा, भगवान जाने, मैं करके देखना चाहूंगा। सर क्या क्रॉस वेरीफाई करने वाले हो, अभी देखो पता चलेगा आपको। भैया preference share होल्डर को देना है एक लाख पैंसठ हजार, जिसमें से वी कैन क्रिएट सीआरआर, कितना सीआरआर क्रिएट कर सकते हो रिजर्व के बराबर, जो कि कितना है पच्चीस हजार। और यहां पे आपको देखा जाए तो आपको एक पचास चाहिए और फ्रेश इशू करना है बाकी आपको। फ्रेश इशू करने के लिए आपको कितना चाहिए, एक पचास में से पच्चीस चले गए तो कितने बचे, नहीं एक पचास में से पच्चीस गए तो एक पच्चीस बचे, है ना, कितने बचेंगे, सिक्योरिटी प्रीमियम कितना है आपके पास और कितना देना है? दस हजार और देना है। तो इसके ऊपर आप पांच परसेंट सिक्योरिटी प्रीमियम काउंट करो, कितना बनता है? पांच परसेंट इस पे सिक्योरिटी प्रीमियम लोगे ना। पहले यहां तक देखो, या वेरीफाई कर लेंगे अगले वाले क्वेश्चन में, एक क्वेश्चन करेंगे फुल बैलेंस शीट वाला, ये रहने ही देता हूं, इसमें बच्चे घूम जाएंगे फालतू में। आप ये देख लो पहले, ये वाला समझ में आया, इक्वेशन ये था मेरा, इस इसमें बच्चे घूम जाएंगे, पहले ये देख लो, ये हमारा ये था, और इसके अलावा देख लो, इसके अलावा देख लो, छह सौ तिरतालीस पिंकी का आंसर आ गया। बिल्कुल ठीक, यहां तक किसी को दिक्कत है? आप फुल फ्लेज क्वेश्चन करने वाले हैं इसके बाद।